हमारी मेन ग्यारेक्टर हॉलिडे के लिए बीच हाउस पर आई हुए थी तब उसके मदर का पास्ट का फ्रेंड आकर उनसे मिलता है वो एक बहुत ही मिस्ट्रियस आर्टिस्ट था जब इन दोनों में करीबिया बढ़ने लग गई तब सारे राज बाहर निकलते हैं अब आगे क्या होगा यह आज के हमारी मूवी बीच हाउस 2017 की एक थ्रिलर हॉलिवड मूवी में देखेंगे इस मूवी की मिस्ट्रिय हमेश आपको सीट की एज़ पर रखेंगे तो अंतर इस वीडियो को ज़रू देखेगा अगर आपको वीडियो चलखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू करतीजे अब बीना किसी देरी के एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होते हमें एक फैमेली दिखाई जाती है अपने हॉलिडे पर अपने बीच हाउस पर आये हुए थे फैमिली में मदर का नाम है कैथरीन, फादर का नाम है हैंडरी और उनकी बेटी का नाम है एमा हैंग आउट करते हुए एमा को एक नेट मिला जो सी से वाश आफ होकर आया हुआ था इसके बाद रात में ये सब डिनर कर रहे थे एमा स्कूल में हैं और उसने ब्रेक लिया था अब वो चाती थी कि जाकर जर्मनी में रहे ये बात उसकी मदर को अच्छी नहीं लगती पर फिर भी ये चीज वो करना चाती है वो लिटरिचर में पढ़ाई कर रही थी तो उसका मानना था कभी भी स्कूल में वापस जाकर वो फिर से स्टडी कर सकती है उसे व्राइटर बनना है तो हमेशा व्राइट करने की वो कोशिश करती है पर आज कल वो कुछ भी व्राइट कर नहीं पा रही ऐसे टेंशन में उसके राते बीच जाती है एक दिन एमा की मदर कैथरीन को उसके ओल्ड फ्रेंड का कॉल आया इसका नाम है पॉल बहुत सालों बाद एक दूसरे से बात कर रहे थे वो आसपास ही था तो कैथरीन ने उसे विकेंड के लिए अपने घर पर बुला लिया पॉल के आने के बाद एमा उसे नोटिस करती है पॉल को यहाँ होलिडे के लिए आना बहुत अच्छा लगा था एमा के पैरेंस उसे इंडिडूस करवाते है और कहती कि अब वो जर्मनी जाने वाली है उसने स्कूल से ब्रेक लिया है पॉल एगरी करता है कहता है कि लाइफ में मुझे स्कूल में जो पढ़ाय हुआ था वो कभी भी काम में नहीं आया कैथरीन इस बात पर कहती कि पॉल की लाइफ बहुत ही अलग है वो हमेशा ग्लैमरस सेलिब्रिटीज में रहता है एक्च्वल में पॉल एक बहुत बड़ा फोटोग्राफर है उसका रिसेंट शूट ये बहुत फेमस हो गया था इसके बाद इस सब उसकी फोटोज मिलकर देख रहे थे एक बहुत ही नियोड और वाइलन फोटोशूट था हमेशा उसकी इसी टाइब की फोटोज होती है पॉल को यहाँ आकर हॉलिड़ी बिता नहीं अच्छा लगा था क्योंकि उसका अभी अभी ब्रेक अब हुआ था कैथरिंग कहती कि अच्छा हुआ तुम्हें आए यहाँ पर अच्छी तरीके से तुम रेस्ट कर सकते हो जब नेक सेन में हैंडरी और पॉल बात करे रहे थे तो हैंडरी बुचता है तुमने अब तक शादी क्यों नहीं की पॉल कहता है कि अब तक मुझे कोई भी मिली नहीं हैंडरी ने कहा कि कोई न कोई तो अब भी होगी जो तुम्हें फसा लेगी पॉल को रहने के लिए उसका बेड़ वेगरा एमा बना रही थी वहाबर उसके सामान में उसकी फोटो उसने देखी उसे एक अलबम मिलता है जो अब तक रिलीज नहीं हुआ था और यह बहुत ही अचीब था यह वो पुरा देख पाती उससे पहले उसकी मदर वहाँ पर आके और वहाँ से चली जाती है एमा इन फोटो से डर कर हेंडरी से पुछती है कि मदर ऐसे कैसे कोई भी स्टेंजर को खर पर पुला सकती है हेंडरी कहता है कि उसका पुराना फ्रेंड है एमा को पॉल की उतनी ज़ादा एज नहीं लगती ये सब मिलकर बीच पर हेंग आउट कर रहे थे तो पॉल भी आया फिर हेंडरी और पॉल ये स्विमिंग करने के लिए जाते है हेंडरी उसे पुछता है तुम्हारा ब्रेक अप क्यों हुआ था पॉल ने कहा कि मैं मेरी गर्फेंड से बोर हो गया था कभी-कभी ऐसा हो जाता है तुम्हारे साथ भी अपने दिनों में कुछ हुआ होगा या हेंडरी को रियलाइज होता है कि पॉल जादा लटकियों की रिस्पेक नहीं करता पॉल की बातों से लगता है कि उन्हें बहुत भुरी तरीके से ट्रीट करता है डिनर करते होग हेंडरी ने पॉल को उसके अंबिशन के बारें पूछा वो गयता है कि तुम्हारी फोटोग्राफ्स इतनी अच्छी तरीके से सेल हो रही है तो तुम आगे की स्टेप भी ले सकते हो ज़रा हायर प्राइस पर इन्हें सेल कर सकते हो पॉल को इन सब चीज़ों में ज़्यादा इंट्रेस नहीं था वो जिस तरीके से पहले काम करता था उसी तरीके से हमेशा करता रहेगा ये बात एमा को बहुत यह अच्छी लगी उसे भी as a artist लोगों को किस तरीके से इग्नोर करना है और अपने art पर ध्यान देना है ये उसके लिए बहुत ही important था रात में बहुत लेट एमा ने कुछ आवजे सुने तो ये पॉल बहार खड़ा था वो बुच्छ थी कि तुम यहां कर क्या रहे हो पॉल ने कहा मैं सोच रहो कि swimming के ले जाओ पर पानी बहुत ही थंडा होगा अपना mind change कर लेता है और अंदर आ जाता है उसने कहा कि क्या तुम मेरे साथ drink करोगी एमा तो पहले मना कर रही थी फिर बाद में हा कह देती है किसी को disturb ना हो तो इस वज़े से पॉल के रूम में गए एमा ने पॉल को compliment किया कहा तुम लोगों के बारे में जादा सोचते नहीं ये बाद उसे बहुत ही अच्छे लगी थी वो बताती कि आजकल मुझे वराइटिंग करते हुए बहुत ही problem आय रहा है उसकी life हमेशा easy रही है तो struggles वेगरा इन सब चीज़ों के बारे में उलिक नहीं पाती पॉल कहता है कि तुमारी life में कुछ ना कुछ तो exciting चीज़ होगी जो तुमने कभी की होगी एमा कहती कि एक बार lab assistant के साथ मेरा थोड़ा थोड़ा affair हो गया था पर मैं डर गई इस वज़े से आगे कुछ भी बढ़ नहीं पाया यह सब बताते होएं एमा पॉल की images देखने लग जाती है उसने पॉल से कहा कि बहुत ही अजीव है पॉल कहता है कि इसका theme murder था जब भी आप इस टाइब की photos निकाल दे हो तो आपको इस character में घुश जाना चाहिए जैसे आप actual में वह सब चीज़े कर रहे हो एमा इस बात से डर जाती है जैसे पॉल नहीं actual में murder किया होगा वो फिर अपने room में चली गी उस रात में सबना आता है जिसमें वो और पॉल intimate हो रहे थे वो अगली सुबा जब पॉल अपने room में नहीं था तो बहाँ कुछ जाती है उसकी सब चीज़े देख रही थी तो एक बड़ी सी नेट उसमें उसे मिली बहार आकर उसने notice कि पॉल अपने गाड़ी के डिकी में कुछ देख रहा था वो जब उसके बास आये तो पॉल ने डिकी बन कर ली यह बहुत ही suspicious था जब Emma वराइट करने की कोशिश कर रही थी तो पॉल उसके पास आ गया उसे एक idea आये था पर वो confused थी कि किस direction में उस idea को लेकर जाना है पॉल कहता है कि जो चीज़ तुमें excite करे उसे तुम choose कर लो और इसके बाद आगे का रासा तुमें मिल जाएगा Emma उसे बुछती है कि तुम जिस तरीके से photoshoot करते हो violence के क्या चीज़ तुमें excite करती है पॉल ने कहा कि यही मेरी life है यह बाद Emma को और भी ज़्यादा weird लगी तो वहाँ से हो चली जाती है बीच पर थोड़े टाइम बाद जब पॉल स्विमिंग करने के लिए गया तो उसका फोन पड़ा हुआ था Emma ने उठा लिया उसकी ex-girlfriend का call लगाने क्यों कुशिश करती है पर डारेक्ली voice mail पर गया वो नमबर अब चलने रहा था शाम में मदर और फादर ग्रोसरीज लेने के लिए ज़रा बाहर जा रहे थे तो Emma ने मदर से पात करनी चाहिए तो गहती है यह मुझे पॉल बहुत ही अजीब लगता है इतने सालों बाद तुम उससे मिली तो यह तुमारे लिए stranger ही है जिस तरीके से वो फोटो शूट में गरा करता है वो बहुत ही वाइलन्ट है कैथरीन ने कहा कि पॉल का वेव उफ लाइप जरा अलग है पर वरी करने जैसा कुछ भी नहीं है एक बार उसका बहुत ही वाइलन्ट फोटो शूट था जहाँ पर उसने सब लोग को बहुत ही सेफ फिल कराया था सेट पर बहुत ही मज़े हुए थे एक्चॉल में मैंने खुद उस फोटो शूट में मॉडल किया था पॉल एक अच्छा परसन है अपनी मदर की बात सुनकर एमा रिलाक्स होगी उसे लगा कि वो पॉल को ज़रा गलत समझती है इनकी जाने के बाद पॉल एक बहुत ही अच्छा सा गाना सुन रहा था एमा को भी बहुत अच्छा लगा जिसकी लिंग वो उसे सेंड कर देता है एमा का पॉइंट अफ व्यू अब बदल चुका था अगली दिन सुबा पॉल अलग-अलग चीजों की इमेजिस ले रहा था तो भी उसने एमा को देखा तो उसकी फोटो ले लेता है एमा उसे पुछती है तुम ऐसे विदाउट पर्मिशन मेरी फोटो कैसे ले सकते हो पॉल ने कहा कि मुझे जो चीज अच्छी लगती है उसकी फोटो में ले लेता हो पर्मिशन की ज़रूरत नहीं होती है अगर तुम चाहो तो मेरा कैमेरा फोर सकते हो एमा ने भी इस बात पर हच दिया पॉल ने फिर एमा की बहुत सारे फोटोज ली इस सारी जिसे हैंडरी देख रहा था डिनर के वक भी एमा और पॉल बहुत सारे बाते कर रहे थे बात एक साथ वाइन पी रहे थे ये बात हैंडरी और कैथरीन को अच्छी नहीं लगती क्यादरी ने एमा को जल्दी रूम में जाकर सोने के लिए कहा यहाँ जादा प्रॉब्लम ना हो, इसलिए पॉल ही अपने रूम में चला जाता है पर राद में जब बहुत ही लेट हो चुखा था, तो एमा पॉल की पास आगई इसके रूम में नेट देखकर हो गहती है क्या ये तुम्हारे नेक्स फोटो शूट के लिए है पॉल कहता है कि एक अच्छी मॉडल मिलनी चाहिए तुम्हें फोटो शूट कर लूँगा एमा कहती कि मैं भी मॉडलिंग कर सकती हूँ पर मेरे चार्ज इस बहुत साथ होंगे पॉल ने कहा कि तुम्हें हायर करने के लिए लोग कुछ भी पे कर सकते हैं एमा ने यहाँ इसी रूम में अपने फादर का वेट नोटिस किया यह थोड़ा सा आजीब था पर इस बात को इग्नोर कर देती है एमा ने पॉल से कहा कि उस रात मैंने जूट कहा था सबस्मुच में मेरा लाब असिस्टन के साथ अफेर हुआ था यह सब चीजी उसे डिटेल में बता रही थी पॉल ने उसके लिए एक ड्रिंक बना दिया एमा हमेशा वाइन भी दी थी पर आज उसने स्ट्रॉंग ड्रिंक बनाय हुआ था यह दोनों फिर करीब आ गए और इंटिमेट होने लग गए थे अजानक से एमा को बहुत ज़्यादा नीन आने लग गए वो पॉल को कहती है कि मुझे बाद में उठाना अगली सुबह ओड्रिंकले अपने रूम में उठी कल क्या हुआँ इसके बार में उसे याद नहीं आ रहा पॉल को इसके बार में वो पूछती है तो पॉल ने कहा कि तुम सो गई थी इसके बाद मैंने तुम्हें तुम्हारे रूम में छोड़ दिया जैसे कि हमने देखा आता कि कैथरिन और हैंडरी को पॉल का यहां रहना अच्छा नहीं लगता उसे यहां से जाने के लिए पूछ लेते हैं पॉल भी इस बाद से एगरी करता है यह बात जब एमा को पता चली तो बहुत ही अफसेट होगे वो फादर से बुछती कि आपने ऐसा किया क्यों हैंडरी कहते कि तुम्हें पॉल कूल लग रहा होगा पर मैंने उसे बाद की है वो लड़कियों के रिस्पेक नहीं करता वो उतना भी अच्छा नहीं है एमा की तबियत ज़रा खराब होगे और वो उल्टी करती है पॉकेट में अपनी पील्स जब उसने चेक की तो उसकी नीन की गुलिया ज़रा कम थी उसे लग रहा था कि पॉल ने उसके ट्री में कुछ मिला दिया था उसे उस पर शक था ही अब फिर से इन्वेस्टिकेशन वो करने लग जाती है उसके रूम में जाकर उसकी गाड़ी की चावी उसने निकाल कर लाई पॉल की गाड़ी के ट्रंग में उसने रूब कुछ हैंग गलउस और खतरनाक चीजे देखी यही चीज़ों उसने अपने मर्डर के फोटो शूट में यूज की थी पर इन सब चीज़ों के साथ उसके इस गर्डफरेंड की हेस उसमें थे एमा समझ आती की पॉल ने उसके इस गर्डफरेंड को हर्ट किया है चावी रखने के लिए जब वो पॉल की रूम में आई तो पॉल ने का तुम बहुत ही अजीब हो मैं तुमें फिगर आउट नहीं कर पाया हूँ पर तुमने मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े जान ली है इसके बाद वो यहां से चला गया मदर एमा के पास आकर उसे सौरी कहती है पहली बार एमा ने जब मदर को पॉल के बारे में बता हुआ था तो मदर ने जादा ध्यान ने दिया इस वज़े से मदर आकर एमा को सौरी कहती है रात में सीटी में एक कंसर्ट था एमा इंट्रेस्टेंड नहीं थी तो मदर और फादर अकेले वहाँ चले गए एमा घर बर अकेले ही थी तो रात में उसे अचानक से कुछ आवाज सुनाई देती है वह बाहर आई तो पॉल वहाँ था उसके करीब आने लग गया तो एमा उसे दूर भागने लगती है एमा अब कन्फर्म हो गई थी कि उस फोटो शूट के बाद पॉल ने अपनी गल्फरेंड को मार डाला था उसकी बॉड़ी वो कार में लेकर आया और इसके बाद एक नेट में डाल कर उसने उसे डुपा दिया गर में आने के बाद पॉल का वो क्या करे ये बात उसे भी सता रही थी जिस तरीके से पॉल ने अपनी गल्फरेंड की बॉड़ी को सी में डाल दिया उसी तरीके से एमा भी पॉल को नेट में डाल कर सी में फेक देती है जो उसने अपनी girlfriend के साथ किया वही अंजाम उसे भूगतना पड़ा Emma के घर पर आते वक्त Paul ने अपनी गाड़ी भी नहीं लाई थी जिसे सब को लग सके को यहाँ पर था Emma पर कोई भी शक नहीं करेगा अब इसके बाद थोड़े दिन बीट गए थे जो भी हुआ था इसके बाद Emma अच्छी तरीके सिर्फ राइट करने लग गई थी वो डिसाइड करती है कि अब वो फिर से अपने कॉलेज में वापस जाएगी अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती थी इसके पैरेंट्स को भी ये बाद बहुत अच्छी लगी इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोद नोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमुई के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे झाल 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 झाल